लोगों का यहाँ पे uk का Visa रिजेक्ट होता है ना, वो बहुत कॉमन सिली मिस्टेक्स के वजह से होता है, क्योंकि वो चीज़ें पढ़ते नहीं अच्छे से। मान लो एक स्टूडेंट अप्लाई कर रहा है यूनिवर्सिटी में, यूनिवर्सिटी का एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है। अब वो मान लो वहाँ पे बोल रहे हैं कि आइलेट्स का स्कोर सिक्स पॉइंट फाइव एवरेज होना चाहिए, आपके अगर सिक्स हैं तो आपने वहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए and then you blame the university कि यार मेरे को ऑफर लेटर नहीं मिल रही। आपको वो रिप्लाई नहीं करेंगे, किसी के पास इतना टाइम नहीं होता। इतना तो आप खुद भी रिस्पॉन्सिबल हो कि अगर आपको कोई हेल्थ कंडीशन है तो आपको उसका कैसे ध्यान रखना है। अगर आपकी इतनी ही गंदी हेल्थ कंडीशन है, उन्होंने ये चीज़ रियलाइज़ की कि नहीं ये सही नहीं है, तो आपको अब क्या बताऊँ मैं। Welcome back to the channel guys, मेरा नाम मनप्रीत सिंह है। क्या आपको पता है पंद्रह परसेंट लोग जो uk आना चाहते हैं उनका Visa रिजेक्ट हो जाता है, यानी कि सौ में से पंद्रह लोग यहाँ पे uk नहीं आ सकते क्योंकि उनका Visa रिजेक्ट हो जाता है, जिसके कारण उनकी इमिग्रेशन स्टेटस, जो पासपोर्ट का स्टेटस होता है, वो ख़राब हो जाता है। तो एक तो आप पूरा इंटेक ही मिस कर जाते हो। दूसरी चीज़, अगर आप uk के अलावा दूसरी कोई कंट्री में भी आप यहाँ पे अप्लाई करते हो, उसके जो Visa सक्सेस रेट हैं वो भी यहाँ पे ऑल्टर हो जाते हैं। तो गाइज़ आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे टॉप टेन पॉइंट्स बताने वाला हूँ जो कि आपको अवॉइड करने हैं while applying for a UK visa. Video को ध्यान से देखना, क्योंकि जिन लोगों का यहाँ पे ऑफर लेटर्स नहीं आ रहे हैं, कैश लेटर्स नहीं आ रहे हैं ना, आप इस वीडियो के थ्रू सेल्फ चेक कर सकते हो कि आपने कौन सी मिस्टेक की है, है ना। एंड ट्रस्ट मी गाइज, मैं आपको टेन पॉइंट्स बताने वाला हूँ। जो लास्ट के तीन पॉइंट्स हैं ना, वो बहुत कॉमन मिस्टेक्स होते हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना। एंड मैं आपको यहाँ पे यही बताना चाहूँगा गाइज कि मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर देना, because I have realised कि नब्बे परसेंट लोग जो मेरी वीडियोज़ देखते हैं वो चैनल को SUBSCRIBE नहीं करते। मतलब दस में से सिर्फ एक बंदा ही SUBSCRIBE कर रहा है यार। तो चलो SUBSCRIBE करना चैनल को एंड वीडियो को लाइक कर देना। हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को विद the point number ten. हम सभी को पता है कि अगर किसी को अब्रॉड आना है तो उसको चाहिए होता है एक पासपोर्ट। आपने जब पासपोर्ट अप्लाई किया होगा तो एक स्टेप हुआ होगा पुलिस वेरिफिकेशन, आपका घर का एड्रेस यहाँ पे वेरीफाई करते हैं, तो उस प्रोसेस में आपका क्रिमिनल चेक भी होता है। तो अगर आपके अगेंस्ट कोई लीगल एक्शन लिया जा रहा है या तो कोई भी एक केस चल रहा है राइट now, तो वहाँ पे आपको पासपोर्ट नहीं इशू किया जाता है। And just because of that आप यहाँ पे जो फर्स्ट स्टेप होता है एप्लीकेशन, है ना, Visa अप्लाई करोगे आप, आप वो ही नहीं कर पाओगे क्योंकि मेन डॉक्यूमेंट पासपोर्ट ही नहीं है आपके पास। तो इस पॉइंट से मैं आपको यही समझाना चाहता हूँ कि अगर कोई प्लान कर रहा है कि उसको आने वाले एक साल के अंदर अंदर uk आना है तो वो थोड़ा केयरफुल हो जाए। ऐसा आप कोशिश करना कि आप कोई क्राइम ना करो जिसके कारण कि आपको कंट्री में स्टे करना पड़े एंड आपके अगेंस्ट कोई लीगल एक्शन हो जाए, तो आपको यहाँ पे पासपोर्ट नहीं मिल सकता है। अभी चलते हैं टू the point number nine. यहाँ पे मैं बात करूंगा about incorrect documentation. Same passport का एग्जांपल लेते हैं। मान लो आपको बर्थ सर्टिफिकेट पे कुछ और नाम लिखा है एंड आपने पासपोर्ट पे वहाँ पे कुछ और नाम लिख दिया, तो यहाँ पे एक कन्फ्यूजन प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। दूसरी नंबर चीज़, जब स्टूडेंट्स यहाँ पे ऑफर लेटर या you know cash के लिए यहाँ पे L O R, S O P यहाँ पे लिखते हैं तो वो झूठ लिख देते हैं। एंड कभी कभी एक्सपीरियंस लेटर बनवाते हैं तो वहाँ पे भी थोड़ी फेक यहाँ पे जॉब लेटर्स बनवाते हैं, जिसके कारण उनको लगता है कि हमारा निकल जाएगा। बट यहाँ पे जो एम्बेसी है Uk की एंड जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, ए टू जेड हर एक चीज़ यहाँ पे चेक करती हैं। अगर उनको वहाँ पे ये चीज़ पता चल जाती है कि आपने चीटिंग की है तो यहाँ पे आपका Visa Rejection हो सकता है। नंबर वन, मैंने आपको क्या बताया कि आपके जो नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी चीज़ें हैं, ये सेम मैच करनी चाहिए जितने भी अपने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करने हैं। दूसरी नंबर चीज़ यही है कि अगर आप यहाँ पे कोई फेक चीज़ लिख रहे हो, कोई फेक डॉक्यूमेंट बनवा रहे हो, खेलना चाहते हो तो खेल लो, लोगों का निकलता भी है, बट नेवर do it, क्योंकि आपका अगर ये एक, एक ही चांस होता है, एक बार अगर आपका Visa रिजेक्ट हो गया तो अब दूसरे बारी के चांसेस ना के बराबर ही होते हैं गाइस। पॉइंट नंबर एट, यहाँ पे मैं आपके अपने इंटेंट के बारे में बात करूँगा कि आप कितनी शिद्दत से चाहते हो कि आप चीज़ों को सीरियसली लो या केयरलेसली लो। जैसे मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बताया, जो पंद्रह परसेंट लोगों का यहाँ पे Uk का Visa रिजेक्ट होता है ना, वो बहुत कॉमन सिली मिस्टेक्स के वजह से होता है, क्योंकि वो चीज़ें पढ़ते नहीं अच्छे से। मान लो एक स्टूडेंट अप्लाई कर रहा है यूनिवर्सिटी में, यूनिवर्सिटी का एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है। अब वो मान लो वहाँ पे बोल रहे हैं कि आईलेट्स का स्कोर सिक्स पॉइंट फाइव एवरेज होना चाहिए, आपके अगर सिक्स हैं तो आपने वहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए and then you blame the university कि यार मेरे को ऑफर लेटर नहीं मिल रही। आपको वो रिप्लाई नहीं करेंगे, किसी के पास इतना टाइम नहीं होता है, वो स्ट्रेट अवे रिजेक्ट कर देते हैं। दूसरी चीज़, आप जब SOP लिख रहे हो, स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, यहाँ पे भी आपको इंटेंट दिखाना है कि आ, मैं वैसे बात करूँगा आगे जाके SOP के ऊपर, बट मैं आपको यहाँ पे फिर भी बोल रहा हूँ कि एक एक इंटेंट दिखना चाहिए, एक इंटरेस्ट होना चाहिए कि भाई ठीक है मैं सच में आना चाहता हूँ, मेरे जो कोर्सेज़ हैं, या तो मान लो कि आप एज अ स्टूडेंट आ रहे हो तो आपका इंटेंट होना चाहिए कि हाँ मैं सच में पढ़ाई करना चाहता हूँ, मैं जस्ट ऐसे ही नहीं आ रहा कि मतलब है ना कि हवाबाजी करने। पॉइंट नंबर सेवन, यहाँ पे मैं स्पेशली internationalstudents के बारे में बात करना चाहता हूँ। आपको यहाँ पे अगेन रिपीट कर रहा हूँ, यूनिवर्सिटी का जो क्राइटेरिया है वो रीड करना है। यहाँ पे आपको बताया जाता है कि आईलेट्स का स्कोर का एग्जांपल आप मैंने आपको ऑलरेडी दे रखा है, एंड अगर आप कोई मास्टर्स डिग्री अप्लाई कर रहे हो तो वहाँ पे लिखा रहता है कि आपको जो प्रीवियस क्वालिफिकेशन है ये होनी चाहिए। ठीक है, आप जितने भी ट्रांसक्रिप्ट्स यहाँ पे अपलोड कर रहे हो ना वो आपके इंग्लिश में होने चाहिए। बाकी हर एक यूनिवर्सिटी का डिफरेंट क्राइटेरिया होता है। यहाँ पे जो एक इंटरनेशनल स्टूडेंट है वो चार से पाँच यूनिवर्सिटी में मैंने हमेशा बताया कि वो यहाँ पे अप्लाई करे एक यूनिवर्सिटी से, वो जो प्रोबेबिलिटी होती है ना आपको स्टूडेंट Visa मिले, आपको ऑफर लेटर एक्सेप्ट हो, वो बहुत कम हो जाती है। तो चार से पाँच यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई कर रहे हो तो बहुत बार ऐसे होता है कि आपने सेम ही यूनिवर्सिटी के जो क्राइटेरिया है उसके हिसाब से अप्लाई कर दिया एंड then फिर आपका वहाँ पे ऑफर लेटर नहीं आएगा। तो हर एक यूनिवर्सिटी का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रीड करो, कैसे एप्लीकेशन करनी है रीड करो, सारी इन्फॉर्मेशन यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे होती है। पॉइंट नंबर सिक्स, आपकी हेल्थ। यहाँ पे आपको पता ही होगा Uk आने से पहले एक टीबी टेस्ट किया जाता है। आपको अगर उस टाइम पे खांसी है या तो कोई कोल्ड कफ आपको हो रखा है गाइज, तो आप वो टेस्ट फेल हो जाओगे। Even after paying the fees, you know, clearing out the CAS interview सारी चीज़ें करने के बावजूद भी आपके सारे डॉक्यूमेंट सही भी हैं, उसके बावजूद भी यहाँ पे आपका Visa रिजेक्ट हो सकता है। तो मेक श्योर करना कि आप एप्लीकेशन कर रहे हो, मान लो आप सितंबर में आ रहे हो तो तीन चार महीने अपना ख्याल रखना, क्योंकि अगर आपको वहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम होगी कफ एंड कोल्ड की तो आपका Visa स्ट्रेट अवे यहाँ पे रिजेक्ट हो सकता है। ये तो मैंने टीबी की बात की है, इसके अलावा दूसरी भी हेल्थ कंडीशंस होती है, तो वो उसमें अगर आपको दिक्कत है, you already know कि internationalstudents की लाइफ बहुत डिफिकल्ट होती है, यहाँ पे आके आपको अकेले रहना रहता है, तो इतना तो आप खुद भी रिस्पॉन्सिबल हो कि अगर आपको कोई हेल्थ कंडीशन है तो आपको उसका कैसे ध्यान रखना है। अगर आपकी इतनी ही गंदी हेल्थ कंडीशन है, आप भले ही अपने होम कंट्री से फ्लाई करके यहाँ आ जाओगे, बट अगर यहाँ पे you know immigration जब आपकी होगी, उन्होंने ये चीज़ रियलाइज़ की कि नहीं ये सही नहीं है, तो आपको अब क्या बताऊँ मैं। पॉइंट नंबर फाइव गाइस यही है कि एक प्री कैस इंटरव्यू होती है, या तो जब आपकी इमिग्रेशन में इंटरव्यू होगी या uk यूनिवर्सिटी इंटरव्यू, तीन चार नाम होते हैं इसके। आपने अगर वो इंटरव्यू फेल कर ली, मान लो आपने एसओपी कुछ अलग हिसाब से लिखी है, एसओपी ने आपने बताया कि हाँ भाई मैंने यहाँ पे बी फार्मेसी कर रखी है, आपकी इंटरव्यू हुई, आपने वहाँ पे बताया कि मतलब मैंने तो कुछ और ही कर रखा है, या तो आप कुछ बोल ही नहीं सक रहे, इंग्लिश आपकी फ्लुएंट ही नहीं है, तो वहाँ पे वो रियलाइज़ करते हैं कि यार ये तो बात भी नहीं कर सक रहा एंड ये तो वो सेम बंदा है ही नहीं, ये तो कुछ और ही बता रहा है, जिसके हमारे पास डॉक्यूमेंट्स पड़े हैं वो तो कुछ और बोल रहा था। अगर वहाँ पे आप ये चीज़ करोगे तब ऐसा हो सकता है गाइस कि आपको यहाँ पे कैश लेटर ना इशू की जाए एंड अगेन आपका Visa रिजेक्ट हो सकता है। पॉइंट नंबर फोर, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी प्रीवियस अगर कोई कंट्री से Visa Rejection आई है, जैसे कि कनाडा, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, क्योंकि यहाँ पे एक फ्रैंकली चीज़ बोलना चाहता हूँ कि जिन लोगों का, जिन स्टूडेंट्स का यहाँ पे कनाडा से रिजेक्शन आ जाता है, वो ज़्यादातर सोचते हैं कि हम uk चल जाएं, क्योंकि they think कि uk का जो Visa एक्सेप्टेंस रेट है वो ज़्यादा है। I know कि वो ज़्यादा है as compare to Canada, but एक चीज़ यहाँ पे ध्यान में आपको रखनी है कि अगर आपको ऑलरेडी यहाँ पे Visa Rejection हो रखी है आपकी, भले ही वो कनाडा से हो, तो ये जो यूके वी आई है ना, ये ज़्यादा कॉशियस हो जाता है कि भाई क्यों क्यों ऐसा हुआ, वो और डिग करने की कोशिश करते हैं एंड यहाँ पे आपका जो Visa Rejection थोड़ा सा you know chances उसके बढ़ जाते हैं। तो गाइज़ ऐसे कुछ डरने वाली बात है नहीं, बट मैं आपको यही बोल रहा हूँ कि अगर आपके साथ ये सिनेरियो चल रहा है ना, तो जितने दूसरे पॉइंट्स बताए हैं उनका आप ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखना। सो गाइज़ अभी हम वीडियो के एंड तक पहुंच चुके हैं। अभी मैं आपको लास्ट तीन पॉइंट्स बताने वाला हूं। जैसे मैंने आपको बताया था कि ये तीन पॉइंट सबसे कॉमन रहने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं with the point number three. यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ about the finances. This is one of the big reason जिसकी वजह से Visa Rejection होती है। तो रीजंस क्या होते हैं कि आपके अकाउंट में फंड्स ही नहीं है। दूसरी नंबर चीज़, आपने 28 दिन पुराने फंड्स नहीं रखे और फिर भी अप्लाई कर दिया। तीसरी नंबर चीज़, आपका कैश आया उसके बाद ही आपने यहाँ पे अपना जो अमाउंट था, फंड्स थे 28 दिन पुराने, वो निकाल लिए, बट you never know कि इमिग्रेशन में भी ये चीज़ चेक हो सकती है। पॉइंट नंबर फोर, यहाँ पे आजकल यूनिवर्सिटी 60 टू 70% फीस मांगती है, बट आपको अपने बैंक अकाउंट में uk आने से पहले है ना, अपने बैंक अकाउंट में वहाँ पे शो करना पड़ेगा कि हाँ भले ही मैंने 60 टू 70% फीस पे की है, बट जो रेस्ट 30% फीस है अपनी यूनिवर्सिटी की आपकी, वो मेरे पास ऑलरेडी पड़ी है, जो कि मैं आने वाले 2 से 3 महीने के अंदर अंदर पे कर दूंगा।
अगर आप वो चीज़ नहीं शो कर सकते हो तो आपको कैश ही इशू नहीं हो। तो ये सारी चीज़ें हैं guys, I know it's a bit complicated, but short में यही बोलूँगा कि आपको फंड्स शो करने हैं एंड वो फंड्स जब आप अप्लाई करो 28 दिन पुरानी यहाँ पे स्टेटमेंट होनी चाहिए, कोई बल्क ट्रांजैक्शन नहीं होनी चाहिए। मतलब कि आपको पता ही होगा अगर आपको लंदन में रहना है तो आपको 12,000 पाउंड शो करने पड़ेंगे, अगर आउटसाइड लंदन रहना है तो आपको 9,000 पाउंड शो करने पड़ेंगे। तो ऐसा नहीं है कि मतलब आपने एक बार में 5 लाख 5 लाख 5 लाख करके डाल दिया, या मान लो एक बार में आपने 6-7 लाख डाल, ऐसे नहीं करना है। आराम से 80,000 90,000 एंड राउंड फिगर वाली एक टिप दे रहा हूँ, राउंड फिगर की मतलब वो ट्रांजैक्शन मत करना, 52,000 कभी डाल दिए, 1,34,000 कभी डाल दिए, तो ऐसे कर करके आपको वो फंड्स भरने हैं ताकि उनको लगे कि हाँ this is the actual transaction जो एक जनरल अकाउंट से होती है। अभी चलते हैं to the point number 2, very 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 important point, statement of purpose, SOP। जब आप ये लिख रहे हो, आपको ये चीज़ बता दूँ मैं, this is your introduction. Yes, आप जब एप्लीकेशन करोगे आप अपनी सीवी भी अपलोड करोगे, बट सीवी नहीं देखते हैं, यहाँ पे आपकी एसओपी रीड करेंगे। यहाँ पे आपको हर एक चीज़ लिखनी है, अपनी प्रीवियस क्वालिफिकेशन, आप ये कोर्स क्यों ढूंढना चाहते हो, आप ये कोर्स क्यों करना चाहते हो, आपके सब्जेक्ट्स कैसे रेलेवेंट हैं, प्रीवियस क्वालिफिकेशन एंड अभी की क्वालिफिकेशन कैसे रेलेवेंसी आ रही है। अगर आपको कोई यहाँ पे गैप है, आपने कोई जॉब की कोई एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर किया, ए टू जेड हर एक चीज़ यहाँ पे लिखो, वेरी प्रोफेशनली वेरी पोलाइटली। अगर आपको यहाँ पे नहीं पता चल रहा है कि आपको एसओपी कैसे लिखनी है, मैंने अपनी एसओपी खुद शेयर कर रखी है एक वीडियो में, जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर अभी आ रही होगी। आप ये वीडियो देखने के बाद वो देख लेना, ए टू जेड मैंने वहाँ पे बता रखा है आपको। And now the last point guys, last point यही है गाइज कि आपको यहाँ पे टाइम, नंबर 2 ऑनेस्टी, इन दोनों चीज़ों का ध्यान रखना है। टाइम के लिए इसीलिए मैं बोल रहा हूँ, जैसे किसी को सितंबर में आना है ना, तो वो जुलाई में यहाँ पे एप्लीकेशन नहीं कर सकता है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ की सीट फुल हो चुकी है। तो आपको टाइम संभालना है, टाइम रहते रहते हर एक चीज़ करनी है, whether it be you are applying for a passport या तो you are applying for L O R, S O P लिख रहे हो, अपने फंड्स मैनेज कर रहे हो, तो यहाँ पे टाइम जो आप मैनेज करोगे ना वो बहुत बड़ी चीज़ होती है। उसके कारण यहाँ पे बहुत लोगों के Visa रिजेक्ट होते हैं, इनटेक मिस करते हैं लोग। तो दूसरी नंबर चीज़ ऑनेस्टी, आप कोई डॉक्यूमेंट एडिट मत करना, फ़ोटोशॉप मत करना, क्योंकि फिर अगर उनको पता चलता है ना तो फिर ये लाइफ टाइम बैन लगाते हैं आपके ऊपर। दूसरी नंबर चीज़ कि आप लिख रहे हो, इंटेंट आपको शो करना है, ऑनेस्टली आप चीज़ें लिखोगे, आपको मतलब दिल से यार होना चाहिए कि थोड़ा कि हाँ सही में मैं पढ़ने तो आ रहा हूँ, you are paying for it, तो why not gain something from it. This is not just a route कि आप Uk आ रहे हो, तो अगर आप आ भी रहे हो ना उस रूट के द्वारा तो that is fine, you are gaining a degree जो कि बहुत वैल्यूएबल होती है। Uk की डिग्री आपको पता ही है। So guys this was all about the video. I feel कि मैंने थोड़ी बहुत हेल्प की होगी आपको। इसके अलावा कोई भी डाउट है आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करके वहाँ पे पूछ सकते हो एंड कमेंट्स में भी पूछ सकते हो। एंड मेक श्योर करना कि इस वीडियो को लाइक कर देना गाइज एंड इस चैनल को SUBSCRIBE कर देना। मैं निकलता हूँ इस वीडियो से, आपको मिलते हैं in the very next video. तब तक के लिए guys all the best and I wish कि आप सभी के वीज़ाज यहाँ पे अप्रूव हो जाएँ। Bye bye guys.